तो फाइनली ढूंढ लिया आपने, हाँ मुझे उम्मीद थी ढूंढ लोगे। तो आज की इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ class 6 math chapter second के exercise 2.3 का इंट्रोडक्शन। मेरा नाम है विजय, आप देख रहे हैं CCL class. तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें पहला टॉपिक हमारे पास पैटर्न्स इन whole numbers, कि जो होल नंबर है उनमें हमारे पास क्या-क्या पैटर्न होते हैं। तो इसमें हमारे पास बेसिकली चार पैटर्न होते हैं। सबसे पहला लाइन, दूसरा स्क्वायर या फिर रेक्टेंगल लिख सकते हो आप, दूसरा रेक्टेंगल, तीसरा स्क्वायर और फोर्थ हमारे पास ट्रायंगल। अब लाइन क्या होती है? एक सिंपल लाइन होती है। तो जितने भी होल नंबर है उनको क्या है, हम लाइन की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो सारे Whole numbers को क्या है, हम लाइन की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। जैसे अगर टू है तो टू डॉट, ये एक लाइन बनी हमारे पास। थ्री है तो थ्री डॉट, डॉट से रिप्रेजेंट करेंगे बेसिकली। अब बात करते हैं रेक्टेंगल की। तो रेक्टेंगल में क्या होती है, ये साइड और ये साइड बराबर, ये साइड और ये साइड बराबर, और ये सारे कौन क्या होते हैं, नब्बे के, ये होते हैं हमारे पास, यानी कि ये और ये बराबर होगी, ये और ये बराबर। तो देखते हैं क्या हम टू को रेक्टेंगल में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वन और टू, क्या एक रेक्टेंगल है? नहीं। थ्री को वन टू थ्री यहां लेंगे या फिर यहां लेंगे तो भी ये रेक्टेंगल नहीं है। फोर को वन टू थ्री फोर, हाँ ये रेक्टेंगल है हमारे पास। देखो ये साइड इसके बराबर है और ये साइड इसके बराबर है, या फिर इस तरह से कह सकते हैं कि यहाँ पे भी दो डॉट है, यहाँ पे भी दो डॉट, यहाँ पे दो तो यहाँ पे भी दो, तो फोर रेक्टेंगल है। अब अगर बात करें पांच की तो एक दो तीन चार पांच, क्या एक रेक्टेंगल है? नहीं। तो इस तरह से हमें बताना होता है कि रेक्टेंगल है या नहीं, ये पैटर्न है। उसके बाद स्क्वायर, स्क्वायर में क्या होगा आपको पता ही है, जैसे एक का स्क्वायर एक तो एक होगा, फिर four one two three four, फिर nine one two three four five six seven eight nine, तो इस तरह से हमें स्क्वायर। उसके बाद मेन आता है हमारे पास ट्रायंगल, कि ट्रायंगल कौन से होंगे हमारे पास। तो ट्रायंगल में होंगे पहली बात कि जो उसका बेस है और जो उसकी हाइट है वो दोनों क्या होने चाहिए, बराबर। और हाइट पे हमेशा एक डॉट आएगा, ऑलवेज वन डॉट, और बेस बराबर होगा हाइट के। बस ये आपको याद रखना है। अब देखते हैं उदाहरण से, क्या दो हमारे पास एक ट्रायंगल है? तो एक और दो नहीं है, तीन एक दो तीन, तो ये क्या बन गया हमारे पास, एक ट्रायंगल बन गया जिसमें ऊपर एक डॉट है और यहाँ पे भी दो डॉट है और यहाँ पे भी दो डॉट है, तो तीन क्या है, एक ट्रायंगल। अगर बात करें चार की तो एक दो तीन और चार, लेकिन यहाँ पे तीन है, यहाँ पे दो है, तो ये ट्रायंगल नहीं है। तो इस तरह से हम इनको समझ सकते हैं। बस आपको ट्रायंगल में याद क्या रखना है कि ऊपर तो हमेशा एक डॉट होगा और बेस और हाइट के डॉट जो है वो बराबर होंगे। तो बस पैटर्न्स में तो यही था Whole numbers में। उसके बाद आता है हमारे पास पैटर्न की ऑब्जर्वेशन, कि अब हम पैटर्न्स को ऑब्जर्व कैसे करें, जो डिफरेंट डिफरेंट पैटर्न होते हैं हमारे पास उनको देखते हैं पैटर्न्स की ऑब्जर्वेशन। मान लीजिए आपको किसी भी नंबर में नाइन या फिर नाइन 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 इस तरह के नंबर ऐड करने हैं। कैसे number? Nine triple nine double nine triple nine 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 nine, ये ऐड करनी है या सबट्रैक्ट करनी है या मल्टीप्लाई करने हैं। तो इनका पैटर्न देखते हैं। मान लीजिए हमें 107 में ऐड करना है 9, तो कैसे करेंगे? 9 को क्या लिख सकते हैं? 10 माइनस वन, यानी कि 107 प्लस 10 माइनस वन। एक सौ दस में दस, एक सौ सात में दस जोड़ा एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह में से एक गया एक सौ सोलह। अगर हमें ऐड करना मान लीजिए 117 में निन्यानवे, तो कैसे करेंगे? 117 प्लस 100 माइनस वन, एक सौ सत्रह में 100, 217 और एक गया 216। तो इस तरह से ये हमारे पास एक पैटर्न आ जाता है। किसके लिए? जब हमारे पास नाइन हो, ट्रिप डबल नाइन हो, ट्रिपल नाइन हो और फोर नाइन हो। उसके बाद सबट्रैक्ट करेंगे सेम इसी तरह से 107 माइनस नौ, यानी कि 107 माइनस दस प्लस एक, एक सौ सात में से दस गया सतानवे और एक अट्ठानवे। इसी तरह से अगर मल्टीप्लाई की बात करें तो हमें मल्टीप्लाई करना है one zero seven into double nine ले लेते हैं। चलो तो कैसे करेंगे? One zero seven into hundred minus one. अब इसको आप सोल्व कर सकते हो। तो ये था हमारे पास पैटर्न किसके लिए, जब nine double nine triple nine हो। अब बात करते हैं फाइव के लिए। यदि लास्ट में हमारे पास डिजिट फाइव हो तो क्या करेंगे? अगर डिजिट फाइव हमारे पास लास्ट में, तो हम कैसे मल्टीप्लाई एडिशन सब्सट्रैक्शन कर सकते हैं वो देखते हैं। तो देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एडिशन देख लेते हैं। मान लीजिए हमें 105 में 15 में 5 जोड़ना है, तो सिंपली आप ऐड कर सकते हो 120। अगर 115 में हमें 115 ऐड करना है तो कैसे करेंगे? देखो इसको ऐड कैसे कर सकते हो आप, 100 प्लस 15 और ये 115 है, यानी कि कितना हो गया हमारे पास 115 प्लस हंड्रेड, टू हंड्रेड फिफ्टीन और फिफ्टीन टू थर्टी। तो यानी कि हमें यहाँ से पता चल रहा है कि अगर हम एडिशन या फिर सब्सट्रैक्शन करें तो उसके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं होगा हमारी मल्टीप्लिकेशन, एडिशन या फिर सब्सट्रैक्शन में। लेकिन अगर हम डिस्कस करें मल्टीप्लाई पे तो ये क्या है, अफेक्टिव होगा। कैसे, देखो अगर आपको मल्टीप्लाई करनी है 115 की, किससे करनी है, मान लीजिए हमें मल्टीप्लाई करनी है 50 की मल्टीप्लाई करनी है 25 से, तो कैसे करेंगे, देखो 25 को क्या लिख सकते हैं, 50 बाय टू इंटू फिफ्टी। अब आपको क्या करना है, सिंपल मल्टीप्लाई करनी है और उसका हाफ कर देना है, यानी कि 2500 का हाफ साढ़े बारह सौ। और एग्जाम्पल देख लेते हैं इसमें क्या क्या दिया हुआ है। जैसे हमें मल्टीप्लाई करना है 64 को 25 से, ये है एक्चुअल मल्टीप्लिकेशन। इसको आप खुद सोल्व करके देखो कि कैसे सोल्व कर सकते हो। अब अगर हम मेथड देखें इसके लिए तो 64 इंटू जो भी 5 डिजिट वाला नंबर है उसको डबल कर दो। जैसे 25 है तो क्या हो जाएगा 50 डिवाइड बाई 2, तो ये 25 ही है। अब 2 से इसको कट कर सकते हैं 32 पे, तो 32 की हम 50 से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। सिंपल पाँच दूनी दस, पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह, सोलह सौ, ये आ गया हमारे पास। अगर हमें मल्टीप्लाई करना होता 64 को 50 से तो कैसे करते, तो हम कर सकते थे 64 सिक्सटी फोर इंटू हंड्रेड बाई टू, ऐसे भी कर सकते थे हम। तो ये क्या हो जाता, sixty four hundred divide by two, यानी कि थर्टी टू हंड्रेड। तो यानी कि कहीं ना कहीं ये मल्टीप्लीकेशन में लास्ट डिजिट 5 हो अगर, तो वो कहीं ना कहीं हमारे लिए क्या होगा, लाभदायक होगा। जैसे एक और एग्जांपल देख लेते हैं, सिक्सटी फोर इंटू थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव को क्या लिखेंगे, सेवेंटी बाई टू। अब पहले आप इसकी मल्टीप्लाई कर लो, या फिर पहले दो से कट कर सकते हो थर्टी टू, और उसके बाद मल्टीप्लाई कर सकते हो जीरो, सात दूनी चौदह, हासिल एक, सात या इक्कीस और एक बाईस, तो ये आ गया हमारे पास बाईस सौ चालीस। क्या आप डायरेक्ट इसकी और इसकी गुना कर सकते थे? तो थर्टी फाइव का टेबल किसी को याद नहीं होगा, लेकिन इस मेथड से हम इसको आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे वीडियो एंड करता हूँ। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।